मैं हूँ doctor Pankaj Chaklasia, medical director of Bliss IVF fertility and andrology institute. हमारे अस्पताल सूरत, वडोदरा एंड राजकोट में है। हम आज बात करेंगे IUI के बारे में। IUI क्या है, IUI का मतलब क्या है? IUI means intra uterine insemination, means uterus के अंदर स्पर्म को रखना, सादी भाषा में समझे तो। ये प्रोसीजर इनफर्टिलिटी के एक एडवांस टेक्निक है। जो पेशेंट को प्रेगनेंसी रहने में दिक्कत होती है, जो पेशेंट है कपल से, वो एक साल से अपने हिसाब से प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करते हैं, उसके बाद भी प्रेगनेंसी नहीं रहती तो वो डॉक्टर की विजिट करते हैं। डॉक्टर भी नॉर्मल मेडिसिन करेंगे छः महीना एक साल, उसके बाद भी प्रेगनेंसी नहीं रहती है तो उसके बाद IUI की ट्रीटमेंट आती है, मीन्स इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन। ये किस कोई कौन से पेशेंट में ये ज़रूरी है? तो बेसिकली देखा जाए तो मेल फैक्टर इनफर्टिलिटी, मतलब मेल पार्टनर है, हस्बैंड है, उसका जो सीमेन पैरामीटर्स है उसमें कुछ भी बॉर्डर लाइन गड़बड़ है, मतलब बॉर्डर लाइन स्पर्म काउंट कम है, थोड़ी मोटिलिटी कम है, थोड़ी मॉर्फोलॉजी डाउन है, ऐसे केस में ये IUI करना चाहिए जिससे इसमें रिजल्ट मिले। एटलीस्ट 10 से 15 मिलियन के बीच में होगा तो ये बेटर रहेगा। 15-16 मिलियन से ऊपर है तो, तो नेचुरल भी ट्राई कर सकते। और समझ लो 10 मिलियन से कम है, 5 मिलियन है, 3 मिलियन है, 2 मिलियन है, तो उसमें ये सजेस्टिव नहीं है, उसमें IVF करना चाहिए। तो ये हो गई male infertility. Regarding the female partner और वाइफ के बारे में बात करते हैं तो इसमें वाइफ का सब पैरामीटर्स अच्छा होना चाहिए, मतलब यूट्रस नॉर्मल होना चाहिए, फैलोपियन ट्यूब नॉर्मल और पेटेंट होनी चाहिए, और उसकी अंडाशय यानी कि ओवरी में अंडे अच्छे होने चाहिए। मतलब उसका ए एम एच वैल्यू देखे तो 1.52 से एटलीस्ट 2 तक होना चाहिए। तो ऐसे केस में हम IUI करेंगे तो हमें एक अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो इन लोगों को IUI करना चाहिए। अब IUI की प्रोसीजर क्या है उसके लिए हम एक बात करते हैं। तो IUI में क्या होता है कि नॉर्मल जो वाइफ है, फीमेल पार्टनर, उनकी नॉर्मल मेडिसिन चलती है। उसका जब भी ओव्यूलेशन का टाइम होता है और ओव्यूलेशन होता है उसी दिन उनके हस्बैंड यानी कि मेल पार्टनर को बुलाते हैं और उनको एक कंटेनर देते हैं कि आपको इसमें स्पर्म अभी देना है। तो वो सीमेंट सैंपल जो आएगा उसको हम एंड्रोलॉजी लैब यानी कि IUI लैब में भेजेंगे। एंड्रोलॉजी लैब में क्या होता है, जो एंड्रोलॉजिस्ट डॉक्टर होते हैं वो इस सीमेंट के ऊपर प्रोसेस करेंगे, उसको मीडिया के साथ वॉश करेंगे, और जो नॉर्मल सीमेंट होता है उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती है, थोड़े बहुत पस सेल होते हैं, इन्फेक्शन होता है, ल्यूकोसाइट्स होता है, तो वो सब रिमूव हो जाता है। और फाइनल रिजल्ट क्या आता है, एट the end हमें एकदम अच्छे हेल्थी मोटाइल अच्छे मॉर्फोलॉजी वाले स्पर्म मिलते हैं, जिसका एक पॉइंट फाइव एम एल तक का वॉल्यूम हम रेडी करते हैं।
और वो पॉइंट फाइव एम वॉल्यूम उसका एक IUI कैथेटर आता है, उसमें हम लोड करते हैं और फीमेल पार्टनर यानी कि वाइफ को वो इंसेमिनेट करते हैं और फाइव टू टेन मिनट्स के लिए उनको रेस्ट करना है और फिर वो घर जा सकते हैं। ये प्रोसीजर के एडवांटेज है। ये it is a very simple procedure, एकदम सिंपल प्रोसीजर है और इसमें कोई पेन नहीं होता है, पेनलेस प्रोसेस है और इसमें कोई रेस्ट एडवाइजेबल नहीं है, इसमें कोई बेड रेस्ट करना है, आराम करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये प्रोसीजर ख़त्म होने के बाद जो पेशेंट है वो घर जा सकते हैं, उनका रूटीन काम कर सकते हैं, किचन वर्क कर सकते हैं, कोई ऑफिस वर्क वर्क करता है तो ऑफिस में भी जा सकते हैं। तो ये सब एडवांटेज है, तो भी इसके रिजल्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अभी ये इसके एडवांटेज हो गए। इनका सक्सेस रेट मैं पर साइकिल की बात करूँ तो इसमें एक साइकिल में आठ से दस, पंद्रह, बीस परसेंट तक का रिजल्ट है इसका। हर हॉस्पिटल, हर डॉक्टर, हर पेशेंट के अकॉर्डिंग इसमें चेंज होता रहता है, राइट। तो इसलिए इसमें IUI में मिनिमम तीन और मैक्सिमम सिक्स साइकिल तक की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। कोई पेशेंट में एक साइकिल में रिजल्ट आएगा, किसी को दो में आएगा, तीन, सब कुछ नॉर्मल है तो आप पाँच छः साइकिल कर सकते हो। उसके बाद भी रिजल्ट नहीं आता है तो फिर एडवांस टेक्निक में जाना चाहिए, यानी कि IVF और इक्सी, तो वो बेटर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो ये इस हमने बात किया पूरा IUI प्रोसीजर के बारे में। इसके रिगार्डिंग आपको कुछ क्वेरी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं या मेरी टीम आपको आंसर करेंगे। Thank you very much.